नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं U A E work permit के बारे में। जिसको नहीं पता वीडियो को लास्ट तक देखना। और इस वर्क परमिट को लेके एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है, बहुत बड़ी खबर आ रही है जिसे आपको जानना बहुत आवश्यक है। और एक ये गुड न्यूज़ साबित हो सकती है उन लोगों के लिए जिनका अभी यू ए ई का वर्क परमिट है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। दरअसल जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपने अपने चैनल पे ही डाला था जिसमें मैंने बताया था कि यू ए ई का अभी दो साल का जो जो वर्क वीज़ा है वो अभी तीन साल का लगेगा, ठीक है। ये ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट हुई थी जिसमें मैंने आप लोग को बताया था कि नहीं ये ऐसा होगा, लेकिन अभी इसकी कोई डेट निर्धारित नहीं हो, कोई समय निर्धारित नहीं किया गया। ये सिर्फ और सिर्फ कहा गया है कि ऐसा होने वाला है। अब ये कब से होगा ये आपको जैसे ही स्टार्ट होगा उससे दो चार दिन पाँच दिन पहले पता चल जाएगा, हम अपने चैनल पर डाल देंगे। सेकेंड थिंग जो अपडेट आ रही है वो आ रही है कि अगर आपका यू ए ई का वर्क परमिट है और मान लीजिए आप किसी कारण बस आप अपनी कंट्री जाते हैं, मान लीजिए इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश कहीं भी, भी जाते हैं, एक सिस्टम होता था कि आप अगर अपनी कंट्री गए तो आपको सिक्स मंथ के अंदर, छः महीने के अंदर दोबारा से यू ए ई एक सौ अस्सी दिन के अंदर दोबारा से यू ए ई आना होता। अगर आप नहीं आते तो ऑटोमेटिक आपका जो वीज़ा है वो कैंसिल हो जाता है ओवर स्टे होने की वजह से। जो आपका एक लिमिटेड टाइम है उससे ज़्यादा अगर आप ओवर स्टे होते हैं तो आपका जो वीज़ा है वो कैंसिल हो जाता था, फिर आपको वीज़ा कैंसिल करा के दोबारा से वीज़ा लेना होता था, फिर आप ट्रेवल कर पाते थे। लेकिन अभी के टाइम पे एक ऐसी अपडेट आ रही है कि मान लीजिए अगर आपको एक सौ अस्सी दिन हो भी जाता है अपनी कंट्री में तब भी आप यू ए ई आ सकते हैं। वो एक प्रोसेस है। प्रोसेस ये है कि जैसे आप अपना एंट्री परमिट लेते हैं ना एम्प्लॉयमेंट वीज़ा के लिए, याद है ना आपको, वैसे ही आप अभी भी अगर आपका एक सौ अस्सी दिन हो जाता है उसके बाद भी आप अपना एंट्री परमिट ले सकते हैं, यू ए ई एंट्री परमिट, और जो आपका वीज़ा पहले से चल रहा था उसको दोबारा से एक्टिवेट करवा सकते हैं। आपको याद है ना कोरोना के टाइम पे ऐसा हुआ था कि जब लोगों का वीज़ा एक्सपायर हो चुका था, मैं खुद आया था, मैं खुद नौ महीने के बाद आया था, लेकिन उस समय गवर्नमेंट ने कहा था कि किसी का भी जो वीज़ा है वो कैंसिल नहीं होगा, किसी के कितने भी दिन क्यों ना हो जाए, उस साल के अंदर किसी के भी वीज़ा कैंसिल नहीं हुए थे। तो वैसे ही अगर किसी का एक सौ अस्सी दिन से ऊपर हो जाता है तो वो भाई अप्लाई कर सकता है अपने एंट्री परमिट के लिए। अब वो कैसे अप्लाई करेगा, जैसे कि आप सभी को पता है कि दो चीज़ें हैं यू ए ई में, एक है दुबई का जी डी आर एफ है, शारजाह, अजमान और उम्म अल क्वैन और अबू धाबी और ये सब, ये आई सी ए में आता है। यहाँ पे आपको अपने एंट्री वर्क परमिट निकलवाना होगा। वहाँ जब आप इस एप्लीकेशन के अंदर जाओगे तो आपको वहाँ से एक अलग सा एक फंक्शन मिलेगा। सिर्फ और यही बताया गया है कि यहाँ पे वर्क परमिट इशू होता है उन लोगों के लिए जिन्होंने एक सौ अस्सी दिन से ज़्यादा, उन लोगों के लिए खासकर वो अलग से एक फीचर दिया गया है जहाँ पे जा जहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे अगर आप इनसाइड यू ए ई अप्लाई करते हैं तो नहीं होगा, आपको अपनी कंट्री से अप्लाई करना होगा, ठीक है। जहाँ तक अभी ये खबर आ रही है, बाकी अगर कोई और खबर आती है तो हम आपको अपडेट कर देंगे। लेकिन फिलहाल आप कोशिश यही करिए कि जिन लोगों का भी एक सौ अस्सी दिन से ज़्यादा हो गया और अगर वो वही उसी वीज़ा पर आना चाहते हैं तो आप अपना एंट्री परमिट लेके आ सकते हैं। और लिए अप्लाई अगर आप खुद से ना करके कोई अच्छा सा ट्रेवल एजेंट सर्च करेंगे जहाँ पर आपका सारा काम हो जाए तो उससे कराएंगे ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि अभी नई नई चीज़ें हैं और अगर आप अपने हाथ से करेंगे तो हो सकता है कहीं ना कहीं फॉल्ट हो सकता है। और बाकी अपना आप एंट्री परमिट लेके दोबारा से you entry कर सकते हैं, अपना जो वीज़ा है वो दोबारा से एक्टिव करा सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।